दोस्तों, शायद ये वीडियो मेरी डिलीट कर दी जाए, लेकिन अगर आपको मेरी बात में थोड़ी सी भी सच्चाई लगे या आप भी कुछ ऐसा ही सोचते हैं तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पे मैं ये कहना चाहता हूँ, आखिर लड़कियाँ क्यों अपने थोड़े से फ़ायदे के चक्कर में या थोड़ी सी पॉपुलैरिटी और फेम पाने के चक्कर में लड़कों की ज़िंदगियाँ बर्बाद कर देती हैं, सालों की सालें बर्बाद हो जाती हैं और कुछ लोगों का जो पीक टाइम होता है वो भी बर्बाद हो जाता है और वो अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाते हैं। ऐसे केसों के चक्कर में लोगों ने सुसाइड तक की हैं, जिनके ऊपर झूठे केस दायर किए गए, आरोप लगाए गए, उसमें काफ़ी ज़्यादा लड़कों ने सुसाइड भी की है। यहाँ पे मैं कोई एक केस की बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे कि 3 केस जो कि काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड है उनके बारे में आपको बता दूँ। पहला Jasleen Kaur जी वाला जो एक केस है और दूसरा Vishnu Tiwari जी जो कि हाल ही में चल रहा है, जिन्होंने 20 साल सज़ा काटी है निर्दोष होते हुए भी। आप समझ सकते हैं 20 साल कितना बड़ा समय होता है जो उन्होंने काटा है निर्दोष होते हुए। और ये अभी एक और जो zomato delivery boy वाला केस चल रहा है, इस पर अभी पुलिस तफ्तीश कर रही है, लेकिन जो मॉडल hitesha chandrani थी उनका बताना और जो डिलीवरी बॉय Kamaraj है उनके बताने में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क आ रहा है कि आखिर हुआ क्या था। लेकिन चलिए मैं तीनों केस आपको बताता हूँ बारीकी से। पहले केस की बात कर लें, Jasleen Kaur जी, इन्होंने आरोप लगाया था 2015 में Sarvjeet Singh नाम का एक लड़का था जिसकी फ़ोटो इन्होंने सोशल मीडिया पर अपलोड की और बताया कि इसने मुझे हैरेस किया है और बोल रहा है कि जो आपको करना है वो कर लो, मैं ये करूँगा वो करूँगा आपके साथ। और इसके बाद इस लड़के को जो हमारी सोसाइटी है बिना सच्चाई जाने हुए इसको बुरा वाला कहने लगी, इसकी जॉब भी चली गई और ये 4 साल तक केस लड़ता रहा कोर्ट में जाकर। और उन 4 सालों में Jasleen Kaur एक भी बार कोर्ट में नहीं गई और Jasleen Kaur भाई कनाडा निकल ली। अब आप देख सकते हैं कि लोग आरोप लगाने के बाद कनाडा जा रहे हैं, लेकिन जिसके ऊपर आरोप लग रहा है वो बंदा 4 साल तक केस लड़ रहा है, लेकिन 4 साल के बाद कोर्ट ने अपना जजमेंट दिया और बताया कि ये बंदा निर्दोष है। अब आप समझ सकते हैं क्या हुआ है। अब मैं दूसरे केस की बात कर लेता हूँ जो कि Vishnu Tiwari जी का केस है, जिन्होंने 20 साल सज़ा काटी है निर्दोष होते हुए भी। जब ये देखते हैं ना, जब ये अपने किसी रिश्तेदार के पास बैठे हुए रो रहे हैं, मैंने एक फ़ोटो में देखा तो काफ़ी मुझे भी अच्छा नहीं लगा। तो इन्होंने 17 साल की उम्र में इनको जेल हुई थी और इन्होंने 37 साल तक जेल में सज़ा काटी। और इनके ऊपर आरोप लगाया गया था कि इन्होंने एक महिला को झाड़ियों में खींचकर उसके साथ रेप किया है, और जबकि ये जो आरोप था बिल्कुल झूठ साबित हुआ है, लेकिन इस झूठ को साबित होते होते 20 साल लग गए। आप समझ सकते हैं 20 साल बहुत बड़ा समय होता है। और हमारी सोसाइटी भी कुछ इस तरीके की है, जैसे कि अभी zomato delivery boy वाला केस चल रहा है और इससे पहले Vishnu Tiwari जी वाला केस था, तो ना ही किसी ने ट्विटर पे ट्रेंड कराया Vishnu Tiwari को कुछ हेल्प करनी चाहिए और वगैरह वगैरह। लेकिन जो hitesha chandrani, जिसमें एक लड़की आप लोगों को दिख गई, तो भाई आप लोगों ने सारी जगह ट्रेंड कर गया, न्यूज़ वायरल हो गई और काफ़ी ज़्यादा लोग टिप्पणियाँ भी करने लगे। लेकिन वहीं मीडिया ने भी ज़्यादा Vishnu tiwari के केस को कवरेज नहीं दी और ज़्यादा तूल नहीं दिया। लेकिन इस जो जोमेटो वाला केस था, इसको आप लोगों ने भी बहुत चरम सीमा पर लेके गए, ना कि Vishnu tiwari जी का केस, ठीक है। लेकिन hitesha chandrani जी जो कि जोमेटो वाला केस चल रहा है, उसमें उन्होंने बताया कि डिलीवरी बॉय ने उनकी नाक में घूंसा मार दिया, पंच कर दिया, इससे उनकी नाक भी टूट गई और काफ़ी ज़्यादा वो परेशान है। और उन्होंने वीडियो भी वायरल की है कि मतलब मेरी नाक से खून निकल रहा है ये वो। लेकिन जब वो डिलीवरी बॉय पकड़ा गया, जिसका नाम Kamaraj था, जब उसने पुलिस को बताया और पुलिस से पूछताछ हुई तो उसने बोला कि मैम हमको पैसे भी नहीं दे रही थी और फ्री में ऑर्डर लेना चाहती थी और ना ही फूड वापस कर रही थी। और जब मैंने उनसे कहा तो वो गाली गलौज करने लगी, स्लैब बोला मुझको और साथ साथ में चप्पल निकाल कर मुझे मारने लगी। तो मैं जब बचने की कोशिश कर रहा था तो इनके हाथ में जो रिंग थी, मैंने हाथ से धक्का दिया इनको, तो जो रिंग थी वही इनके नाक में जाके लगी। मैंने इनको ना ही कोई घूंसा मारा है, ना ही मैंने इनको कोई पंच किया है। और जब इनके नाक से खून निकलने लगा तो मैं भागा वहाँ से, लिफ्ट से जब इन्होंने नहीं आने दिया तो मैं सीढ़ियों के रास्ते से भागकर निकला वहाँ से, क्योंकि मैं भी काफ़ी ज़्यादा डर गया था। तो लेकिन अभी कोई सच्चाई तो पूरी तरीके से सामने नहीं आई, लेकिन फिर भी लोगों ने बिना दोनों पक्षों की बात जाने हुए अपना जजमेंट देने लगते हैं लोग, बिना कुछ सोचे समझे। अगर कोई लड़की है तो हमेशा उसको समझते हैं ये अच्छा ही बोल रही होगी, लेकिन ज़्यादातर केस में ये निकला ही जब तक लड़की कोई गलती कर रही है जब तक वो प्रूव नहीं हो जाती तो उसको हम लोग गलती मानते ही नहीं हैं और हमेशा यही सोचते हैं कि लड़के ने कुछ गलत किया होगा तभी इस बंदी ने कोई कंप्लेन किया या वीडियो बनाई है। लेकिन जबकि हर बार ऐसा नहीं होता है। आप लोगों से हाथ जोड़कर कहना है कि कृपया जजमेंट और ट्रेंड थोड़ा सोच समझ कर काया कीजिए। हमेशा किसी लड़के की ही गलती आपको बताना ज़रूरी नहीं है। दोनों पक्षों की जब आपको बात पता चल जाए तभी आप अगर कोई उस पर एक्शन लेते हैं तो अच्छा है। और कृपया इस zomato delivery boy को सपोर्ट करें जब तक कि कोई डिसीज़न आ नहीं जाता है पुलिस की तरफ से कि आखिर सच्चाई क्या है। फालतू के जजमेंट देने से अच्छा है किसी निर्दोष को दोषी करार देना काफ़ी गलत बात होती है, आप भी जानते ही होंगे। और अगर हमारी इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you, जय हिंद।